चौथे चरण की वोटिंग खत्म हो चुकी है और बिहार में 6 बचे तक का मद्दान प्रतीशत क्या है वो हम आपको बताते हैं तो 56.85 प्रतीशत वोटिंग हुई है चौथे चरण में दर्भंगा में 56.63 फीसदी वोटिंग हुई है तो बेगु सराय में 58.4 शुन्य प्रतीशत वोटिंग हुई है बात मुंगेर की करें तो 55 फीसदी यहां एक्जाक्टिव वोटिंग हुई है वहीं उजियारकूर में 56 फीसदी वोटिंग हुई है समस्ति पूर आते हैं तो यहाँ पर 58.1 फिसदी वोटिंग हुई है तो यह वोटिंग परसेंटेज इस फोर्थ फेज का बिहार में 6 बचे तक का सामने आ चुका है और यह 5 सीट जिस पर 56.85 प्रतिशत वोटिंग हुई है तो देखिए 6 बचे तक का जो मदान प्रतिशत है वो हम आपको बता रहे हैं कि वोटिंग परसेंटेज इस बार क्या रहा है तो देखिए बिहार में 56.85 प्रतिशत है और फोर्थ फेज का मदान प्रतिशत है बेगु सराय की बात करें तो 58.4 चुन्य फीस अदी वोटिंग हुई है तो वोटिंग परसेंटेज इस पूर्थ फेज का इस तरीके का रहा है इसके बाद से दूसरी सीट मूंगेर की बात करें तो यहां 55.cas. aut same Conzonion की आएके तो यह हम परिंग पर्सेंटेज यह जो 6 बची तक का voting percentage है और voting percentage बता रहा है कि किस तरीके से 1st page, 2nd page, 3rd page और इस 4th page का क्या voting percentage सामने आया है हалा कि इस voting percentage को बढ़ाने के लिए और कोशिच की जा रही है और बिहार में 56.6-3% voting percentage जो है वो सामने आया है जो तस्वीर हम आप तक पहुंचा रहे हैं ये तस्वीर है और ये तस्वीर बता रही है कि 56.63 फीस तदी छे बज़ तक का मद्दान प्रतिशत हुआ है तो ये मद्दान प्रतिशत दर्भंगा की बात करें जहांपर 56.63 फीस तदी वोटिंग और देखिए अब ओवरॉल वोटिंग परसेंटेज जो है इन सीचों पर व कुछ वोटिंग परसेंटेज है उसके कंपेरिशन में थोड़ा वोटिंग परसेंटेज कम भी हुआ हाला कि अब एक ग्राफिक्स के सरीए देखिए 6 बज़े तक का वोटिंग परसेंटेज क्या कहता है तो बिहार में 56.85 फीस तदी वोटिंग हुई है दर्भंगा की अग आपको ग्राफिक्स के सरी बता रहे है जा देखिए गोडा लेकर के आया दूसरा आकड़ा समस्तिपूर में 58.1 फीस तदी और उज्यारपूर में 56.00 फीस तदी वोटिंग हुई है दोनों लोग सबाद सीट एक साथ है और दोनों सीटे जो है अलग-अलग हुई तो अंगेर में 55.00 फीस तदी वोटिंग हुई है तो बेगू सराय में 58.4 फीस तदी वोटिंग हुई है तो ये अलग-अलग सीट का आकड़ा क्या क्या कहता है किस तरीके से वोटिंग परसेंटेश बड़ा है कहां आप इंस दाउन देखने को मिले है इसकी जानकारी हम आप पहुचा रहे हैं इसकी खबर हम आप तक दे रहे हैं